हलो फ्रेंड्स मैं हूँ साहिद और आप देख रहे हैं सिफिट रेनिंग चैनल आज हम लोग सिखें कि कम्प्यूटर के अंदर जो ड्राइब होता है ठीक है अगर कभी हाइड हो जाए तो हम कैसे लाए ठीक है चलो आज सिखते हैं जैसे कि यहां मेरा अभी चार ड्राइब दिख रहा है C, D, E और Z ठीक है और मेरा एक ड्राइब छिपा हुआ है मेरा पांच ड्राइब था जिसमें चार ड्राइब सो कर रहा है तो अगर इस तरह आपके साथ होता है तो हम इसे कैसे फिर से वापस लाएं तो हम देखते हैं स्टार्ट करते हैं यहां desktop पर आते हैं computer के icon पर right click करते हैं और यहां manage में आते हैं और disk management इस पर click करते हैं जैसे disk management पर click करेंगे यह आपका इस तरह से so हो जाएगा यहां आपको देख रहा है c d f और new volume ए और z यह मेरा drive है ठीक है तो यह हमें so नहीं हो रहा है ठीक है तो इससे so करना है इससे so करने के लिए इस पर right click करेंगे और change drive later के अंदर आएंगे और यहां से एक later हम add कर देंगे हम g को यहां add कर रहे है ओके करते हैं देखते हैं add हुआ है या नहीं नहीं हुआ है चेक कर लेते हैं एक बार जी ड्राइब add हो गया है ठीक है c d e और g h 12345 ठीक है मेरे पास पहले so जो हो रहा था वह सिर्फ four drive so हो रहा था ठीक है और यहां एक drive जो छिपा हुआ था वह so हो रहा है अभी ठीक है और जिसका मैंने g नाम दिया था ठीक है और यहां आपको दीख रहा है new volume ठीक है जो वहां आपको दिखा ठीक है new volume इसके अंदर इस तरह से आप फिर से अगर hide करना चाहते हैं तो यहां से इसे remove कर देंगे सिर्फ ठीक है अभी so नहीं कर रहा है क्योंकि इसे फिर से restart करना होगा ठीक है restart करने के अब बाद भी यह फिर से आप इसे hide कर सकते हैं जैसे कि हम इसे फिर से remove कर देंगे ठीक है हम दूसरे drive का remove करके दिखाते हैं manage के अंदर आते हैं और disk management जैसे कि हम यहां d drive d drive पे आते हैं और यहां से change drive later है ठीक है यहां से remove कर देते हैं जैसे remove करेंगे यह remove हो जाएगा और फिर हम आते हैं यहां देखो यहां d drive सो नहीं हो रहा है c e और g और z है अभी four drive दीख रहा है ठीक है और disk management के अंदर आते हैं और यह मेरा drive है इस पर फिर से right click कर रहे हैं और यहां से change drive path add करेंगे और यहां से d है d को select करेंगे ok ठीक है और minimize करके हम देखेंगे यहां आग यह है अब check कर लेते हैं देखो c e g और z d total drive so कर रहा है तो इस तरह से hide और so कर सकते हैं drive को ठीक है thanks for watching